NEED 2024 exam में अब दो महिने का समय रह गया है और आपका जो major focus है अब revision की तरफ है कि मुझे NCRT biology को 10 बार अच्छे से revise कर लेना है ताकि मैं NEED biology में 340 मार्थ लावा जो बच्चे sincerely पढ़ने होंगे उनकी NCRT बुक बिलकुल रंगीन हो गई हो भी एक एक लाइन highlight करके पढ़ पढ़के उनकी आखे दुख गए होंगी बट फिर भी उनको confidence नहीं आ रहा होगा कि भाई क्या NCRT biology मुझे अच्छे से आती है तो हम आज के वीडियो में बेटा इस इसी revision technique को थोड़ा tweak करने वाले हैं कि आप NCRT biology को एक नए तरीके से revise कीजे जिससे आपका revision का time भी कम होगा और आपके question solving ability भी बढ़ जाएगी तो मैंने पिछले साल एक किताब launch की थी जिसका नाम था between NCRT line टेखनी की मैंने किताब नहीं launch की थी मैंने उसका PDF टेलिग्राम पर दे दिया था जिसको बच्चों ने solve किया था उनको बड़ा फाइदा मिला था तो बच्चों की बहुत request थी कि सर आप उसी NCRT between line को नए syllabus के हिसाब से launch कर दीजिए तो हमने आपके लिए बनाया है NCRT workbook for biology अब क्या है ये workbook देखो बड़ी अनियूखी सी चीज है पहला पांच तरह के सवालों में बाटा है ये MCQ वाली किताब नहीं है ये तुमारी NCRT के पूरी revision कराने वाली किताब है तो जैसे living world ही को लेते हैं ठीक है तो तुमको पहले देखो short answer type question है who is the darwin of the 20th century आप में इसे 90% लोग इसका जवाब नहीं दे पाएंगे क्यों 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 ये living world के पहले वाले पहले में जो scientist का नाम है Ernest Mayor वहां से ये सवाल उठाया गया तो क्या होता है हमसे कभी-कभी NCRT की line में सोजाती है और यहां पे ये किताब उन line को भी cover करने का काम कर रहा है तो पहले short answer type question में आपके NCRT का recall होता जाए तो हर एक NCRT के line को question के form में आपक से कम time में तुम इसको answer करके systematic तरीके से important NCRT line को cover कर पाऊ ठीक है उसके बाद आपको fill in the blanks type question दिये ताकि तुमारा NCRT का और अच्छे से recall हो पाए फिर आपको true false type question दिये जिससे जो statement based question आते है इंदर नीट exam में उसको तुम धंग से solve कर पाऊ कुछ confusing line होते है NCRT के उसको फिर match the following question दिये जिससे आप का revision हो पाए और उसके साथ साथ हमने आपको assertion reason type question भी दे दिये जो ज़्यादा तर किताबों में आपको नहीं देखने को मिलता है assertion reason question करना बहुत important है क्योंकि लगबग 10 से 12 assertion reason question हर साल नीट exam में आता है यह latest trend आपको देखने को मिला है ठीक है उसके बाद हमने इन chapters के hint और solution दे दियो तो क्या है कि तुमने जब question किया solve किया उसके hint और solution से match कर रहो एक बार और तुम्हारा revision हो रहा है जैसे true false में भी क्यों true है क्यों false है कौन sensitivity line से सवाल है उन सब को अच्छे से explain किया गया है इस किताब में तो यह perfect revision kit हो जाता है तुम यह किताब बेटा आपको मेरे website fundabox.in या fundabox app पे मिल जाएगा तो यहाँ आप जोगे जब fundabox app या fundabox.in खोलोगे तो NCRT workbook आपको दिखेगी आप इसको buy now पे click करना और आप यह NCRT workbook खरीद लेंगे आपके घर पे courier करके deliver कर दिया जाएगा इस किताब को ठीक है तो ज 10 full slavers mock test भी latest NTA slavers के साब से launch कर दिया जिसमें आगे हैं आपको mock test मिल रहा है mock test का text solution किताब नहीं मिल रहा है तो किताब के form में हमने 10 mock test बना दिया उसके साथ OMR दे दिया है और उसके साथ आपका detailed solution में भी दे दिया तो इन दोनों का combo अगर आप खरीदना चाहते हैं तो इन दोनों का combo आप 899 में ही खरी सकते हैं यहां पे देखिए केमेंट सेक्शन में वीडियो पसंदर वीडियो को लाइक किजिए गर चानल को सब्सक्राइब फीजिए और बेल आइकन दबा दिए ताकि आप को इनुट से मिस ना करें मिलते हैं अगले वीडियो में टेक केर बाब और है वेगर देख थांक यू